शिवसेना के लिए आज ऐतिहासिक दिन है। तो बता दें कि शिवसेना के लिए आज ऐतिहासिक दिन, शिवसेना के आदित्य ठाकरे आज पर्चा भरेंगे। तो पहली बार ठाकरे परिवार से चुनाव लड़ने जा रहे आदित्य, आज तक ठाकरे परिवार के किसी भी सदस्य ने चुनाव जो है वो नहीं लड़ा था और आदित्य ठाकरे की नामांकन रैली में आज शामिल हो सकते हैं सीएम फडणवीस। तो ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे हैं। तो शिवसेना के लिए आज का जो दिन है वो बेहद ऐतिहासिक दिन जो है वो होने वाला है। शिवसेना के आदित्य ठाकरे आज नामांकन भरने जा रहे हैं और ऐसा पहली बार है कि ठाकरे परिवार से कोई चुनाव लड़ने जा रहा है। तो आदित्य ठाकरे आज नामांकन भरेंगे। आज तक ठाकरे परिवार के किसी भी सदस्य ने चुनाव नहीं लड़ा था। तो आदित्य ठाकरे की नामांकन रैली में शामिल होंगे सीएम फडणवीस। तो इस वक्त की ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। तो आपको बता दें कि maharashtra विधानसभा चुनाव को लेकर नामांकन जो है वो जारी है और आखिरी तारीख 4 अक्टूबर है और आज आदित्य ठाकरे जो है वो अपना नामांकन भरने जा रहे हैं। आज तक ठाकरे परिवार के किसी सदस्य ने चुनाव नहीं लड़ा था, ऐसी पहली बार हो रहा है कि ठाकरे परिवार से कोई चुनाव लड़ रहा है। तो शिवसेना के लिए आज का जो दिन है वो बेहद ऐतिहासिक जो है वो माना जा रहा है। तो शिवसेना के आदित्य ठाकरे आज जो पर्चा है वो भरेंगे। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। तो पहली बार ठाकरे परिवार से कोई चुनाव लड़ने जा रहा है। तो आज आदित्य ठाकरे नामांकन भरेंगे। तो आदित्य ठाकरे की नामांकन रैली में शामिल होंगे सीएम फडणवीस। तो शिवसेना के लिए आज ऐतिहासिक दिन, शिवसेना के आदित्य ठाकरे आज पर्चा भरेंगे। तो ये बड़ी खबर इस वक्त की, पहली बार ठाकरे परिवार से चुनाव लड़ने जा रहे हैं आदित्य ठाकरे। तो आज तक ठाकरे परिवार के किसी भी सदस्य ने चुनाव नहीं लड़ा था और आदित्य ठाकरे की नामांकन रैली में सीएम फडणवीस जो हैं वो शामिल हो सकते हैं। तो आपको बता दें कि 21 अक्टूबर को चुनाव है, 24 अक्टूबर को नतीजे जो है वो सामने आ जाएंगे और अभी फिलहाल जो नामांकन प्रक्रिया है वो जारी है, 4 अक्टूबर तक ही जारी रहेगी। तो आज आदित्य ठाकरे जो है वो अपना नामांकन भरने जा रहे हैं, वरली सीट से उनको उतारा गया।